लक्ष्मण जी, क्या माना जाए ये आर्थिक सर्वे पेश नहीं होने की वजह से ये रिपोर्ट जारी की गई है और इसमें क्या खास बातें कही गई हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो जो आपने कहा कि सरकार की कोशिश ये थी कि अंतरिम बजट से ठीक पहले 31 तारीख को यानी 31 जनवरी को एक आर्थिक सर्वे तो नहीं, एक वाइट पेपर लाया जाए, लेकिन तकनीकी तौर पर ऐसा मुमकिन नहीं हो रहा था। तो फिलहाल सरकार ने अभी जो हर महीने की समीक्षा रिपोर्ट आती है उसके साथ ही अर्थव्यवस्था के ऊपर एक डिटेल रिपोर्ट दी है। ये डिटेल रिपोर्ट की सबसे खास बात यह है कि इसमें एक तरीके से ये बताया गया है कि मोदी सरकार से के आने से पहले अर्थव्यवस्था की क्या हालत थी, अब मोदी सरकार के आने के बाद अर्थव्यवस्था की क्या हालत हुई है। 10 साल पहले भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में 10वें नंबर पर थी और आज 10 साल बाद यानी 2014 के बाद जो है वो आज अर्थव्यवस्था जो है वो पाँचवें नंबर पर पहुंच गई है और अगले तीन साल में भारत की अर्थव्यवस्था जो है दुनिया में तीसरे नंबर पर पहुंच जाएगी, इस बात का अनुमान जताया गया है। दूसरी बड़ी बड़ी बात यह है कि चालू कारोबारी साल में सात परसेंट से ज़्यादा विकास दर की रफ्तार रहने वाली है। उसके अगले साल भी सात परसेंट से ज़्यादा विकास दर की रफ्तार का अनुमान यहाँ पे जताया गया है। और तीसरी बात यहाँ पे ये कही गई है कि ये जो पूरे विकास की रफ्तार तेज हुई है, घरेलू डिमांड बढ़ने से, घरेलू मांग बढ़ने की वजह से हो रहा है। और तीन बदलाव हुए हैं पिछले तीन साल में। पहली बात कि ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग पर निर्भरता घटी है, भारत खुद अपनी मैन्युफैक्चरिंग पर निर्भरता बढ़ा रहा है। दूसरी बात कि यहाँ पे सिर्फ पब्लिक इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी हो रहा है। और तीसरी बात कि technology जो है वो ग्रोथ का एक मुख्य ड्राइवर के तौर पर निकल कर सामने आया है। और आने वाले दिनों में सरकार का फोकस जो है बहुत चुनिंदा टारगेट पर रहेगा, जिसको विकास की रफ्तार में राज्य सरकारों का सहयोग लिया जाएगा और तेजी से आगे बढ़ाया जाएगा। इस समीक्षा रिपोर्ट में ये बातें कही गई है।